हेलो एवरीवन, आज है 15 जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Welspun India के बारे में। 68 69 रुपीस का शेयर है। हल्की सी तेज़ी ज़रूर बनी है, लेकिन देखा जाए तो भाई साहब बहुत ज़्यादा टूटा है ये शेयर और भैया मार्केट में गिरावट है ही, लेकिन ये लंबे समय से टूट कर आ रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे Welspun India को लेकर और खरीदारी के मौके हैं कि नहीं है तो कहाँ पर है, सपोर्ट कहाँ पर है, रेजिस्टेंस कहाँ पर है, उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सिक्सटी नाइन रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है Welspun India का शेयर और एक महीने में साढ़े छः परसेंट का ग्रोथ ज़रूर आया है। अगर जो हाई देखे तो अभी कुछ दिनों पहले ही पचहत्तर रुपये के ऊपर था, टूट के बिखरा, लेकिन इससे पहले अगर आप देखो तो ये पैंसठ रुपये तक भी चला गया था। एक साल की अगर हम बात करते हैं तो पिछले एक साल में ये 26 परसेंट तक टूट चुका है, लेकिन जो इसका हाई बना था वो one sixty seven, sorry, one sixty nine rupees का बना था और आज तब से लेकर अब तक सौ रुपये टूट चुका है। और बीच में जो लो मैं दिखाऊं तो पैंसठ रुपये के आसपास ज़रूर गया था, लेकिन वहाँ पे थोड़ा बहुत सपोर्ट नज़र आ ज़रूर रहा है, इनिशियल सपोर्ट नज़र आ रहा है। पाँच साल में देखें तो पाँच साल में अभी भी बारह से तेरह परसेंट की गिरावट है। कोविड के वक्त ये उन्नीस रुपये तक चला गया था, बीस रुपए के नीचे उन्नीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास था ये कोविड के वक्त ट्वेंटी ट्वेंटी में, जब इंडिया में कोविड आया था, बाजार की हालत खराब थी, टूट के बिखरा था, लेकिन बहुत बड़ी रफ्तार देखी इसने, लेकिन उसके बाद उतनी ही बड़ी गिरावट भी यहाँ पर देखने को मिली है। मैक्सिमम चार्ट अगर हम देखें तो एक वक्त में ये पेनी स्टॉक हुआ करता था। 2012 में ही अगर हम देखें तो ये पाँच छः रुपए का शेयर था, लेकिन उसके बाद बड़ी रफ्तार देखी, दो, 2016 में ये सौ रुपये से भी ऊपर निकला, उसके बाद उतनी ही बड़ी गिरावट भी आई। बिल्कुल वैसा ही चार्ट अब दोबारा भी बनता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि तेज़ी देखने को मिल जाए। जो सपोर्ट यहाँ पर नज़र आता है वो इनिशियल सपोर्ट जो है वो नज़र आता है साठ रुपये के आसपास का, और जो मतलब, मतलब पैंसठ रुपये के आसपास है, और दूसरा जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो नज़र आता है पचास रुपये के आसपास का। यहाँ पर Welspun India के बारे में देखें तो भैया Welspun India देखा जाए तो टेक्सटाइल से जुड़ी हुई कंपनी है और कंपनी के पास 30 से भी ज़्यादा पेटेंट रजिस्टर्स हैं इनकी, 50 से भी ज़्यादा देशों में इनका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। कंपनी काफ़ी बड़ी है, देखो छोटी कंपनी नहीं है, काफ़ी बड़ी कंपनी है। और इनका जो मेन बिजनेस अगर आप देखो तो चाहे रिटेल की बात करें या फिर वेलस्पन फ्लोरिंग, जो घर में हम फ्लोरिंग वगैरह करवाते हैं, टेक्सटाइल की बात करें, रिटेल सोल्यूशंस वगैरह की बात करें, हॉस्पिटैलिटी की बात करें, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और कंपनी कई सारी प्रोडक्ट बनाती भी है, कंपनी के कई सारी ब्रांड है, कई सारे पोर्टफोलियो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। और ये वेलस्पन डेफिनेटली कह सकते हैं कि कंपनी तो अच्छी है, ख़राब तो नहीं है। और कंपनी को लेकर अगर हम यहाँ पर एक और चीज़ देखें तो मिड कैप शेयर है, 6,855 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम बहुत कम है, कोई ध्यान नहीं दे रहा है इस पर। 14 लाख का ही वॉल्यूम्स यहाँ पर अभी के लिए नजर आ रहा है। कंपनी के रेवेन्यू में लगातार गिरावट आई है और प्रॉफिट में भी गिरावट आई है और यही वजह है कि शेयर भैया टूट के बिखर रहा है। मार्च क्वार्टर मतलब पिछले क्वार्टर में इनका जो प्रॉफिट था वो सिर्फ 52 करोड़ का था, जबकि पिछले साल 130 करोड़ और पिछले क्वार्टर में 132 करोड़, तो 60% की गिरावट इनके प्रॉफिट में देखने को मिली है। यहाँ पर अगर आप देखो प्रमोटर वगैरह होल्डिंग की बात करो उससे पहले कंपनी में अगर आप एक नज़र करते हैं हम तो शेर खान की तरफ से खरीदारी की सलाह 105 का टारगेट है, लेकिन ये पिछले महीने की 12 तारीख को इनकी तरफ से ये चीज़ बताई गई थी। और यहाँ पर देखें तो 100% मनी कंट्रोल यूज़र कह रहे कि खरीदारी करो। यहाँ पर कंपनी को लेकर अगर आप इनके रेवेन्यू में देखोगे तो डेफिनेटली तेज़ी है। जो रेवेन्यू इनका 2021 में 7,340 करोड़ का था वो 9,300 करोड़ पर आ गया, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पर आई? प्रॉब्लम यहाँ पर बनी इनके। देखो 550 करोड़ का प्रॉफिट था 2021 में, 2022 में 606 करोड़, डेफिनेटली हाईएस्ट प्रॉफिट है इनका, लेकिन जो लास्ट क्वार्टर था वो अच्छा नहीं था, उसमें से 50 करोड़ का ही मुनाफा हुआ है इनको, तो वो एक प्रॉब्लम यहाँ पर ज़रूर आप कह सकते हो। वेलस्पून को लेकर देखा जाए तो भैया 11 का पी है जो काफ़ी सस्ता है सेक्टर पी 100 के मुकाबले, और 67% एनालिस्ट इसीलिए खरीदारी करने की भी बात कर रहे हैं। खरीदारी करने का सही मौका भी है क्योंकि शेयर ओवरबोट जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, लॉन्ग टर्म में पैसा बना है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखो तो भैया 11-12 तक तो ये पेनी स्टॉक ही था ना, 2003 से लेकर 2012 तक ये पेनी स्टॉक रहा है, इवन 13 तक ये पेनी स्टॉक रहा है। बाद में इसकी रफ्तार शुरू हुई, बाद में फिर टूटा, फिर रफ्तार शुरू हुई, फिर टूट रहा है, अभी थोड़ा और टूटेगा ये। Welspun के बारे में अगर हम देखें तो Welspun India में जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 70.36% है और प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, जो अच्छी बात है। 2.32% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 2.93 डोमेस्टिक, 8.52 एफआईएस के पास है, रिटेल और अदर्स के मिला के 15.88% है। उसमें भी जो कोर रिटेलर्स है आप और हमारे जैसे, उनके पास सिर्फ 6.84% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि बड़े फंड हाउसेज और प्रमोटर अच्छी खासी क्वांटिटी में यहाँ पर बैठे हुए हैं। और अच्छी बात यह भी है कि प्रमोटर के शेयर्स गिरवी नहीं है। वेलस्पून को लेकर दे, अगर देखा जाए तो डेफिनेटली शेयर जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वो एक अट्रैक्टिव प्राइस तो आप ज़रूर कह सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, तकरीबन 60% तक ये करेक्ट हो चुका है, उससे भी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, 17% तक गिरावट आप कह सकते हो कि ऑलरेडी यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। तो वेलस्पून को लेकर मेरे हिसाब से जो खरीदारी के मौके बनेंगे वो बनेंगे पैंसठ रुपए के नीचे। अगेन मार्केट अभी भी उतना अच्छा नहीं है, ठीक है, कल बहुत बड़ा फैसला आने वाला है, मतलब आज रात को ही आएगा, तो पता चला कि फेड्स ने इंटरेस्ट रेट को लेकर क्या घोषणा करी है वो आज ही पता चल पाएगा और उसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट कल बाजार में देखने को मिल सकता है।
तो आज क्या अनाउंसमेंट होती है पहले उस पर नज़र होनी चाहिए। अगर रेट बढ़ाने को लेकर खबर आएगी तो डेफिनेटली आपको मार्केट पर असर देखने को मिल सकता है। मैं, मैं यूएस बाजार की बात कर रहा हूँ, यूएस में जो फेड जो रेट बढ़ाने वाले हैं आज उसकी अनाउंसमेंट होने वाली है, तो उस अनाउंसमेंट पर नज़र रहेगी और उसका असर जो है वो यूएस बाजार के साथ साथ इंडियन बाजार पर भी आपको पड़ता नजर आता है। ओवरऑल वेलस्पन देखो कोई उतनी बेहतरीन कंपनी भी नहीं है कि आप जाके बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीद लो फिर ये एक्सपेक्ट करो कि मेरा पैसा तीन चार गुना हो जाएगा, कोई उतनी बड़ी भी कंपनी नहीं है। लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि वेलस्पन को लेकर आप हल्का फुल्का निवेश अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन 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 किसी एक प्राइस पे बहुत सारे शेयर्स खरीद के मत बैठ जाना। थोड़ी सी क्वांटिटी अगर आप चाहो तो पैंसठ रुपए के नीचे ऐड कर सकते हो। बाकी की, की क्वांटिटी अगर मार्केट में हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है तो आप चाहो तो वो पचास रुपये के नीचे अगर जाता है तो वहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। और अगेन कंपनी कोई उतनी बेहतरीन भी नहीं है कि आप एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट वहाँ पे करके बैठ जाओ। और मार्केट में आज रात को क्या अपडेट आती है उस पर नज़र होनी चाहिए, उसी के हिसाब से कल मार्केट टर्न अराउंड होगा तो खरीदारी के लिए भी जल्दबाजी मत करिएगा। अगर कल मार्केट नेगेटिव रहता है तो वो नेगेटिव एक दो दिन रहेगा, ठीक है। अगर कल मार्केट पॉजिटिव रहता है तो डेफिनेटली फिर अच्छा पॉजिटिव भी आपको देखने को मिल सकता है। तो यही कहूँगा अभी के लिए कि कंपनी पे नज़र होनी चाहिए और बाजार पे भी नज़र होनी चाहिए, एक्सटर्नल जो फैक्टर्स होते हैं उन पे भी नज़र होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Welspun India के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.